Hello guys, I am Pradeep from WsCube Tech. आज हम Python स्क्रिप्ट का यूज करके ऑटोमेटिक मैसेज कैसे WhatsApp पे भिजवाते हैं, ये पूरा प्रोसेस आज हम क्लियर करने वाले हैं। यहाँ पे हम एक library का यूज करेंगे, हम एक मॉड्यूल का यूज करेंगे जिसका नाम है Pywhatkit। Pywhatkit का यूज करके आप Python के स्क्रिप्ट में WhatsApp पे मैसेज भिजवा सकते हैं किसी भी नंबर पे। वो ऑटोमेटिक जाएगा। ऑटोमेटिक जाने का मतलब है मैसेज भी क्या होगा, उस नंबर पे जाएगा और वो ऑटोमेटिक डिलीवर भी हो जाएगा। आपको कहीं भी क्लिक नहीं करना पड़ेगा, ऑटोमेटिक मैसेज WhatsApp के नंबर पे क्या होने वाला है, जाने वाला है। इस पूरे प्रोसेस को हम प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करते हैं जिससे आप इस लॉजिक को यहाँ पे क्या कर पाए, लगा पाए। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला काम है इस पैकेज को क्या करना, इंस्टॉल करना। जो Pywhatkit करके पैकेज है ये इंस्टॉल करना पड़ेगा। ये मॉड्यूल आपके ऑलरेडी Python के अंदर नहीं है, इसको आपको अलग से इंस्टॉल करना है। जैसे आप जेंगो को करते हैं, नमपाई को करते हैं, पैंडास को करते हैं, ऐसी आप इस library को भी क्या करेंगे, इंस्टॉल करेंगे। पिप इंस्टॉल Pywhatkit करते ही ये इंस्टॉल हो जाएगा। तब भी मैं आपको इंस्टॉल करके दिखा देता हूं कि आपको library कहां से मिलेगी, कहां से मॉड्यूल मिलेगा, कहां से आप ढूंढेंगे, ये सारी चीजों को मैं क्लियर करा देता हूं। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए देखिए ये ऑफिशियल साइट है जहां पे सारे मॉड्यूल्स मिलते हैं। जैसे ये देखिए P Y P I dot O R G करके ये क्या है, वेबसाइट का नाम है, जहां पे सारे मॉड्यूल्स अवेलेबल है Python के। यहीं से हम क्या करते हैं, मॉड्यूल्स को क्या करते हैं, इंस्टॉल करते हैं। तो ये जो है देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है pip install Pywhatkit। अब देखिए ऑटोमेटिक मैसेज का मतलब है Web WhatsApp आपका खुलेगा और मैसेज ऑटोमेटिक क्या होगा, फायर होगा। मैं इसको यहाँ पे क्या करता हूँ, कॉपी करता हूँ और कॉपी करने के बाद मैं सीएमडी को यहाँ से ओपन कर देता हूँ। देखिए और सीएमडी ओपन करने के बाद देखिए मैंने जैसे ही क्लिक किया, इसने बता दिया कि आपके ऑलरेडी इंस्टॉल है, मतलब सेटिस्फाइड है, रिक्वायरमेंट सारी ऑलरेडी फुलफिल है, आपके सिस्टम में ये पैकेज इंस्टॉल है, मैंने ऑलरेडी कर रखा है आपके सिस्टम में, मतलब इनबिल्ट नहीं होगा, ये आपको क्या है अलग से इंस्टॉल करना ही पड़ेगा। ये मैं लॉजिक क्लियर कर रहा हूं। इसको इंस्टॉल करने के बाद हम अब स्क्रिप्ट लिखने जाएंगे जिसके थ्रू हम मैसेज को क्या करेंगे, भिजवाएंगे। चलिए ये तो हमें पता चल गया कि पैकेज इंस्टॉल है। तो अब हम क्या करते हैं, स्क्रिप्ट को लिखते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे एक फाइल बना रखी है सेंड मैसेज डॉट पी वाई। मैं यहाँ पे इंपोर्ट कर लेता हूं अपने पैकेज का नाम। तो पैकेज का नाम हमारा क्या है, Pywhatkit। इसको यहाँ पे मैंने कॉपी किया और यहाँ पे मैंने इसको पेस्ट कर दिया और एस करके इसका एलियास बनाया। एलियास मतलब एक छोटा नाम जिससे मैं इसको यूज कर सकूं, तो PYW करके मैंने इसका एलियास बनाया। एक्चुअल में ये जो मॉड्यूल होता है ये अपने को क्या करता है, एक फंक्शन प्रोवाइड करता है। उस फंक्शन के थ्रू हम मैसेज को क्या करते हैं, भिजवाते हैं। तो फंक्शन के अंदर चार पैरामीटर की जरूरत होगी। पहले मैं फंक्शन लिख देता हूं। तो मैं यहाँ पे PYW और यहाँ पे सेंड सेंड what message करके आपका फंक्शन का नाम है। देखिएगा सेंड कीवर्ड फिक्स है, मैसेज भी, व्हाट भी कीवर्ड फिक्स है और मैसेज भी, मतलब सेंड what message आपका फंक्शन है। इसके अंदर चार पैरामीटर वो मांगेगा आपसे। पहला पैरामीटर किस नंबर पे मैसेज भिजवाना है, तो यहां पे देखिए मैं नाइन वन करके यहां पे प्लस नाइन वन करके मैं यहां पे कंट्री के कोड के साथ में नंबर पास करता हूं। जिस भी नंबर पे आपको ऑटोमेटिक मैसेज भिजवाना है वो नंबर आप यहाँ पे क्या कर देंगे, पास कर देंगे। तो मैंने ये नंबर यहाँ पे क्या कर दिया, पास कर दिया, जो आपके सामने क्या आ रहा है, दिख रहा है।
अब दूसरा पैरामीटर है कि मैसेज क्या भिजवाना है, मतलब ये नंबर तो हो गया जो WhatsApp पे क्या होगा खुलेगा और इसके अंदर मैसेज जाने वाला है। तो डिफॉल्ट मैसेज क्या जाएगा जो आप ऑटोमेटिक भिजवाने वाले हैं। तो मैं यहाँ पे welcome to WsCube Tech क्या कर देता हूं, लिख देता हूं। देखिए यहाँ पे welcome to WsCube Tech, तो मैंने ये मैसेज यहाँ पे क्या कर दिया, लिख दिया। अब ये दूसरा पैरामीटर हो गया। पहला पैरामीटर जिस नंबर पे भिजवाना है, दूसरा पैरामीटर जो मैसेज भिजवाना है, तीसरा पैरामीटर कौन से टाइम पे, एक्चुअली यहाँ पे चाहिए आवर्स कि अभी क्या टाइम चल रहा है। तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो तीन बज के इक्कीस मिनट, अब देखिए तीन बज के बाईस हुआ है, तो आपको यहाँ पे जो थ्री है उसको ट्वेंटी फोर आवर्स के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पे आपको फिफ्टीन देना है, फिफ्टीन मतलब पंद्रह बज के, और जो यहाँ पे मिनट दिखे हैं जैसे बाईस है तो मैं यहाँ पे इसके आगे वाले मिनट्स को लिख देता हूँ। चौथा पैरामीटर होता है मिनट। तो ये हो गया आपका नंबर, ये हो गया आपका मैसेज, ये हो गया आपका, ये क्लियर करते हैं कि ये हो गया आपका टाइम, मतलब कितने मतलब कौन से आवर्स में जाने वाला है, और ये जो है ये आपका है पैरामीटर कि कौन से मिनट में जाने वाला है। अब आप इस स्क्रिप्ट को क्या कर सकते हैं, रन कर सकते हैं। Python के कमांड प्रॉम्प्ट पे जाके इसको आप रन करिए। देखिए मैं यहाँ पे जाता हूँ और इसको रन करता हूँ। सीडी डेस्कटॉप पे जाते हैं, सीडी मिनी प्रोजेक्ट नाम का मैंने फोल्डर बनाया है, मैं Python मिनी प्रोजेक्ट, तो मैं इसको करता हूँ और यहाँ पे Python और उस फाइल को मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, लिख देता हूँ सेंड मैसेज डॉट पी वाई। अब देखिए वहां पे टाइम गड़बड़ हो गया क्योंकि वो टाइम को गलत बता रहा है, तो मैं एक बार टाइम को यहाँ पे क्या कर देता हूँ, चेंज कर देता हूँ एक बार। देखिए मैं यहाँ पे एक्चुअली वो टाइम की एरर क्या कर रहा था, अपने को दे रहा था, तो मैं यहाँ पे ट्वेंटी फोर कर देता हूँ। चलिए ट्वेंटी थ्री था, मैं यहाँ पे ट्वेंटी फोर कर देता हूँ और यहाँ पे मैं क्या कर देता हूँ, रन कर देता हूँ। देखिए नाइन सेकंड्स लिखा हुआ है, नाइन सेकंड्स में आपका WhatsApp क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा और उसके अंदर जो मैसेज था वो भी टाइप में आ जाएगा। देखिए नौ सेकंड के बाद आप देखिएगा ये WhatsApp मेरा क्या हो गया, ऐप ओपन हो गया। इस ऐप के अंदर वो मैसेज भी टाइप में आ जाएगा जो मैंने लिखा था, और वो ऑटोमेटिक मैसेज क्या होगा, फायर भी होगा, मगर वो कितने सेकंड बाद होगा, बीस सेकंड बाद होगा। यहाँ पे देखिएगा ऑटोमेटिक फायर हो जाएगा मैसेज। देखिए आपका मैसेज क्या हुआ, ऑटोमेटिक फायर हो चुका है। यहाँ पे देखिए मैंने इस पे क्लिक नहीं किया था, ये मैसेज ऑटोमेटिक यहाँ पे क्या हुआ है, फायर हुआ है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ अभी था कि जब आप इस पैकेज को यूज करेंगे तो 20 सेकंड बाद मैसेज विल डिलीवर्ड, मतलब मैसेज ऑटोमेटिक डिलीवर हो जाएगा, आपको डिलीवर करने की जरूरत नहीं होगी। तो इस पैकेज का यूज करके आप ऑटोमेटिक मैसेज क्या कर सकते हैं, फायर करवा सकते हैं किसी भी नंबर पे। अब देखिए यहाँ पे चारों पैरामीटर को समझिएगा। पहला पैरामीटर है किस नंबर पे करवाना है, दूसरा पैरामीटर है क्या मैसेज करवाना है, तीसरा कौन से आवर्स में करवाना है, चौथा पैरामीटर है कि कौन से मिनट पे करवाना है। इन पैरामीटर्स के अकॉर्डिंग मैसेज क्या होगा, आपके पास चला जाएगा। जो भी आपने नंबर दिया होगा उस नंबर पे मैसेज ऑटोमेटिक फायर हो जाएगा। बहुत सिंपल है। आप Pywhatkit का यूज करके आप बहुत सिंपल सा प्रोजेक्ट बना सकते हैं, मिनी प्रोजेक्ट आप बोल सकते हैं कि अगर आपको कोई मैसेज भिजवाना हो WhatsApp एपीआई का यूज करते हुए, देखिए यहाँ पे एपीआई यूज नहीं हुई है, पैकेज यूज हुआ है, मॉड्यूल ने इंटरनली एपीआई का यूज किया होगा और वो मैसेज को क्या कर रहा होगा, भिजवा रहा होगा। तो इस केस में ये चीज क्लियर है कि आप WhatsApp पे मैसेज को ऑटोमेटिक भिजवा सकते हैं Pywhatkit के थ्रू। तो अभी के पार्ट में इतना ही था, आगे के पार्ट्स में हम और छोटे-छोटे प्रोजेक्ट्स को लेके आएंगे और आपके सामने Python के लॉजिक्स को क्लियर करेंगे। Thank you so much guys.